साथियों, सेतुओं का, ब्रिज का अभाव क्या होता है, इसको दर्रांग से बेहतर कौन समझ सकता है। याद कीजिए साथियों, कुछ साल पहले तक आपको गुवाहाटी जाने के लिए कितना समय लगता था, कितनी मुश्किलें होती थी। आपको सराय घाट पर दूसरे ब्रिज के लिए कितना लंबा इंतजार करना पड़ा। NDA की डबल इंजन की सरकार ने तेजी से सराय घाट पर पुल बना दिया है। डबल इंजन की सरकार ने नए पुल बनाने के साथ ही उन पुलों को भी पूरा कराया जिन्हें Congress ने बरसों से लटकाया, अटकाया और भटकाया था। सोचिए, Congress के दशकों साल के शासन के बाद भी Assam में सिर्फ तीन बड़े पुल बने बन पाए, लेकिन NDA सरकार के छह सालों के भीतर ही Assam में ढोला सदिया, बोगीबील, सरायघाट समेत कई पुल आज काम करना शुरू कर चुके हैं। इनके अलावा यहां अनेक पुलों पर काम तेजी से चल रहा है। साथियों, इन पुलों के बनने से Assam के अलग-अलग क्षेत्रों की कनेक्टिविटी ही सशक्त नहीं हुई है, बल्कि Assam के सामर्थ्य को भी नया बल मिला है। आज Assam के किसानों, Assam के उद्योगों के लिए नए अवसर बन रहे हैं। कनेक्टिविटी सशक्त होने से दरांग सहित पूरे Assam में सामान लाना और ले जाना सस्ता हुआ है और इलाज की सुविधा, पढ़ाई की सुविधा के लिए परेशानी भी कम हुई है। साथियों, पूरे Assam में हमारी डबल इंजन की सरकार हवाई कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी और जलमार्ग कनेक्टिविटी पर भी तेजी से काम कर रही है।
गुवाहाटी एयरपोर्ट का विस्तारीकरण हो, रूपसी और डिब्रूगढ़ एयरपोर्ट की क्षमता को बढ़ाना हो, इससे इस पूरे क्षेत्र में टूरिज्म से लेकर ट्रांसपोर्ट सेक्टर को बहुत बल मिलेगा। Assam में रेल कनेक्टिविटी पर कितना बल दिया जा रहा है, इसका उदाहरण इसी महीने देखने को मिला है। Assam के रेल के इतिहास में पहली बार इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बोंगईगांव से सारूपेटा स्टेशन के बीच चल रही है।